हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? खैरियत है, आप सब बढ़िया होंगे। तो मैं लेटेस्ट जानकारी लेके आया हूँ कि बीएसएफ हिसार कैंप के बारे में कि कैसे कैसे रनिंग हो रही है उधर। तो मैंने अभी जानकारी ली है कि कई बंदों से, तो अभी मुझे पता चला है कि जो मैं रनिंग का आपको बता रहा था कि छः तीन हज़ार पैंतीस सौ मीटर प्लस में पाँच पंद्रह सौ मीटर का रनिंग है, वो ऐसे रनिंग नहीं करा रहे हैं फ़िलहाल। हमारी एस एस जी डी की रनिंग ऐसे हुई थी, परंतु आपकी रनिंग और तरीक़ा से हो रही है। यहाँ आपको, यहाँ पे आपको रनिंग सैंतालीस सौ मीटर और तीन सौ मीटर की देखने को मिलेगी, यानी कि आपको बस से सैंतालीस सौ मीटर दूर, लगभग पाँच किलोमीटर दूर कैंप से दूर ले जाया जाएगा और इसके बाद आपको तीन सौ मीटर कैंप के अंदर तक दौड़ना है। ठीक है जी, ये आपकी रनिंग रहेगी। तो आप इसमें कई बच्चों के डाउट भी आ रहे थे कि इस यहाँ मैं एंट्री से बताइए, तो मैं बताता हूँ कि यहाँ मैं एंट्री डॉक्यूमेंट और ये सारी चीज़ें मैं आज कवर करने वाला हूँ। कुछ लोगों का रुकने से भी रिलेटेड डाउट्स आ रहे हैं, मैंने वैसे बता भी दिया है। तो मैं बताता हूँ, पहले आपकी एंट्री होगी, आपकी एंट्री होगी और आपको एडमिट कार्ड ले जाना है, जो अभी एडमिट कार्ड आपका नेट से डाउनलोड हुआ होगा, और आधार कार्ड ले जाना है। एंट्री पे आपका ये काम होके आपको उधर बैठा दिया जाएगा और आपकी हाइट नप जाए, नप जाएगी, हाइट नापी जाएगी। उस हाइट के बाद आपको रनिंग के लिए रेडी कर दिया जाएगा कि हाँ भाई अब रेडी हो जाइए, और आपको उधर बस में बैठा के और आपको पाँच किलोमीटर दूर ले जाके और आपको रनिंग कराई जाएगी। जैसे ही आपको रनिंग कराई जाएगी, रनिंग के बाद आपको 300 मीटर कैंप के अंदर भी गेट नंबर दो से एंट्री करनी है और आपकी रनिंग आसानी से रोड पे होगी। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि नंगे पैर भागने वाले होते हैं, नंगे पैर भी आप भाग सक भाग सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। पर आप, मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जूतों से ही भागें, क्योंकि सड़क है, पैर छिल जाते हैं उससे, उसका कोई फ़ायदा नहीं है, आपको इंजरी हो सकती है। तो अब डॉक्यूमेंट की बताता हूँ। डॉक्यूमेंट में दसवीं बारहवीं, एससी रेजिडेंस, शेड्यूल कास्ट और ये सभी, सॉरी एससी रेजिडेंस में जो हमारा एससी रेजिडेंस स्थायी निवासी है और करेक्टर सर्टिफिकेट की तो आवश्यकता नहीं है, परंतु पाँच फ़ोटो आपको बहुत ही ज़रूर ले जाने हैं। पाँच फ़ोटो कतई ज़रूर ले जाने हैं, वहाँ पर पाँच फ़ोटो का यूज हो रहा है। ठीक है जी। रनिंग के बाद आपको पूरा टाइम मिल रहा है, पाँच किलोमीटर की रनिंग है और चौबीस मिनट में हो जाएगी। रनिंग का ग्राउंड मैंने आपको बता दिया कि सैंतालीस सौ मीटर और तीन सौ मीटर अंदर है। जब आपकी रनिंग कंप्लीट हो जाएगी, आपसे फिर हाइट, चेस्ट और वेट मिले, वेट देखने को मिलेगा आपको, वेस्ट नापा जाएगा आपका। और हाइट और चेस्ट मापने के आपको खूब तीन तीन चार चार मौके मिल रहे हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। पर मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आपकी हाइट और चेस्ट एक बार में ही नप के ख़त्म हो जाए। हाँ जी, उसके बाद आपका, आपको जैसे बिठा दिया जाएगा, कुछ देर बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा जी। जैसे आपने स्वीपर का भरा है तो आप स्वीपर के लिए आपसे वो कुछ क्वेश्चन भी पूछ रहे हैं कि शीशा कैसे साफ़ किया जाता है, बाथरूम क्लीनर कैसे कैसे यूज होता है, या बाथरूम क्लीन किससे करते हैं, और कुछ कुछ लोगों से घास भी कटवा रहे हैं, उनकी ट्रेड की ट्रेड के हिसाब से है, सफाई भी करवा रहे हैं और वो झाड़ू भी लगवा रहे हैं। आपसे झाड़ू से पकड़ने का तरीका देखते हैं, सफाई करने से रिलेटेड दो चार क्वेश्चन पूछेंगे और आपका ट्रेड टेस्ट भी यहाँ से हो जाएगा। और अगर आपके पास ट्रेड सर्टिफिकेट है दो साल का तो वो भी आपको ले जाना है उधर। और कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर क्या वॉच अलाउड है? तो जी बिल्कुल, वहाँ पे वॉच अलाउड है, आप अपना टाइम मैनेजमेंट कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। वैसे वॉच अगर किसी के पास नहीं भी है तो भी हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और हाँ, वॉच स्टॉप वॉच वाली ले जाना, क्योंकि वैसी वॉच में आपका टाइम मैनेजमेंट शायद ना हो पाए, परंतु स्टॉप वॉच से आपका टाइम पूरा मैनेज होगा। और घड़ी को रनिंग से पहले अपना सेट कर लेना। और इन इन इस टॉपिक पे मेरी और भी कई वीडियो आ चुकी हैं वैसे। और टेस्ट की भी डिटेल आ गई हैं। टेस्ट की डिटेल ये है कि आपका जो टेस्ट है बीएसएफ का, वो 20 नवंबर को होगा। और आप जब आपकी रनिंग कंप्लीट हो जाएगी, फिजिकल कंप्लीट हो जाएगा, आपको कोई भी चीज़ वो स्लिप वगैरह नहीं दे रहे हैं, कह रहे हैं कि आपको ऑनलाइन एडमिट कार्ड ही निकलेगा। अब कुछ बच्चे कह रहे हैं कि ये हिसार से कितना दूर है या दिल्ली से कैसे आएँ, तो मैं बता दूँ भाई, दिल्ली से बस मिल रही है, किसान एक्सप्रेस भी चल रही हैं, कई और भी ट्रेनें हैं। पर मैं आपको सजेस्ट यही करूँगा कि आप एक दिन पहले तो कम से कम वहाँ पे पहुँचें, ये बहुत ही ज़रूरी है ताकि आपको रेस्ट मिल पाए। और मैंने आपको रुकने के लिए जगह भी बताई थी कि ये जो कॉलोनी है यहाँ पर आपको रहने की बहुत अच्छी व्यवस्था मिल जाएगी, मैंने आपको बताया था, बताया भी था। और यहाँ पे जो तंबू वाले हैं वो आपको दस बीस रुपये में पहुँचा देंगे, क्योंकि ये हिसार से लगभग बीस किलोमीटर दूरी पर है। बस वाला भी आपसे जो भी है दस बीस रुपये ही लेगा। और हिसार के लिए, हिसार में रुकने की व्यवस्था नहीं है। मैं बस स्टैंड पे भी देखा था मैंने सिस्टम, कुछ भी नहीं मिला उधर। और मैं इधर फिर आगे भी आया, उधर भी कोई सिस्टम नहीं था। परंतु हमारा लक सही था कि हमें रात को हम लगभग नौ बजे पहुँचे थे और हमें इधर रुकने के लिए दो तीन बंदे आए और बोल रहे थे कि आप फिजिकल देने आए हो तो आप वहाँ पे रुक सकते हो। हमें बहुत खुशी सी हुई। हालाँकि सिक्योरिटी का आपको अपना खुद का ख्याल रखना पड़ेगा।
और वहाँ पे बहुत ही वो सस्ते में चीप है, बहुत ही दस बीस रुपये में काम बन जाएगा आपका। तो यहाँ पे मैंने हर चीज़ बता दी है। तो मैं एंट्री से रिलेटेड एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि आप जैसे एंट्री पाँच बजे तो आप पाँच बजे ना होके आप तीन साढ़े तीन बजे ही वहाँ पे पहुँच जाना। इससे क्या होगा कि पहले बैच में ही आपकी रनिंग हो जाएगी और पहले बैच को लगभग वो छः बजे ही दौड़ा दौड़ा रहे दौड़ा रहे हैं और उससे आपको ज़्यादा पसीना भी नहीं आएगा और आपकी सांस फूलने का डर भी कम रहेगा। ग्लूकोज़ वगैरह ले जाना, उससे ज़्यादा कुछ खाना पीना मत, ये सब चीज़। और तीन चार बजे पहुँच के अपना आराम से रेस्ट और फुल एनर्जी के साथ अपना फिजिकल दीजिए और मेरी शुभकामनाएँ आपके साथ। और अगर कोई भी और डाउट है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। जय हिंद, धन्यवाद।